नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आम को आपने फ्रूट के तौर पर उसका मिल्क शेक बनाकर, उसका रस बनाकर खाया होगा, पर आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ mango sweet rice। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, आप कह, कह सकते हैं इसे मीठे चावल। उसके लिए एक आम को छील कर काट कर मिक्सर जार में डालकर अच्छे से इसे पीस लेना है। अब यहाँ पर गैस को ऑन कर लिया है, कढ़ाई रख देंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो इसके अंदर काजू बादाम और किशमिश डाल देंगे। किशमिश फूल जाए तब तक इसे अच्छे से भूनना है घी के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से तीनों भुन गए हैं तो इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने दो कप बासमती चावल ले लिया। आप छोटे चावल भी ले सकते हैं जो आपके घर पे इस्तेमाल होते हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है दो से तीन पानी से, तो ये बासमती चावल डाल देंगे। अच्छे से थोड़ा सा इसे भून लेना है घी के अंदर। उसके बाद इसके अंदर डालना है तीन कप पानी। दो कप चावल में तीन कप पानी डालना है। अच्छे से चलाते हुए इसे पानी सूख जाए तब तक बीच बीच में चलाते रहे और इसे पका ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं बस थोड़ा सा पानी रह गया, तो इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप चीनी और ये पीसा हुआ आम। तो आम भी मीठा होता है और चीनी मैंने आधा कप डाली है, आप चाहे तो इससे कम भी डाल सकते हैं और इससे ज़्यादा भी। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा येलो फूड कलर, इलायची का पाउडर, थोड़ी सी ये काली किशमिश जिसे काली द्राक्ष भी कहते हैं, सूखा नारियल थोड़ा सा और एक चौथाई चम्मच सौंफ। इन सभी से ना टेस्ट इसका और बढ़ जाता है। अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद ये भुना हुआ ड्राई फ्रूट डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर कर ढककर इसे धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे फिर से ढक देंगे और गैस को बंद कर लेंगे। ध्यान रखना है ढक कर गैस को बंद कर लेना है, पाँच मिनट तक ऐसे ही रख देना है। पाँच मिनट इसलिए ऐसे रखना है ताकि अंदर तक सारे फ्लेवर चले जाए। तैयार इसे बाउल में इस तरह से निकालना है और बस इसे क्या करना है, इस तरह से हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो ये दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। आप इसे नॉर्मली ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, प्लेट में निकाल कर खा सकते हैं, पर ये डीमोल्ड कर लिया है। थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाला है और थोड़ी सी ये कलरफुल टूटी फूटी मैंने डाल दी है और लीजिए तैयार है। बहुत ही टेस्टी से ये mango sweet rice काफ़ी बढ़िया लगता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर पर और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.